नमस्कार साथियों, तो आज है फिफ्थ सितंबर 2024। बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो चलिए एक करके कवर करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फूड डिलीवरी सेक्टर की market leader company Zomato limited की शेयर्स के बारे में, जहां पे आज शेयर क्लोजिंग दिया फिर से ढाई सौ रुपये के ऊपर आके दो सौ चौवन रुपये पचासी पैसे पे four point nine four percent तेजी के साथ। तो क्या है मामला दोस्तों, एक global brokerage company JP Morgan, नाम तो आपने सुना होगा, जेपी मॉर्गन की तरफ से टारगेट प्राइस बढ़ा दिया गया। मतलब जो पिछले बार टारगेट दिया था दो सौ आठ रुपये का, उसको तो बहुत पहले ही मतलब, अ, क्रॉस करके आ चुका है शेयर। तो अभी जो नया टारगेट दिया तीन सौ चालीस रुपये का, ठीक है। तो मतलब अगर देखा जाए लगभग दो सौ आठ के साथ कंपेयर करें तो लगभग पचास साठ परसेंट यहाँ पे रेस किया है। अच्छा, उसके साथ साथ ओवरवेट का जो रेटिंग पहले दिया था इस बार भी उसको मेंटेन किया, और ये एक बहुत बड़ा कारण बना जो कि आज शेयर को एकदम ऊपर की तरफ पुश किया, इतना खराब मार्केट पे भी, ठीक है। ठीक है, कंपनी अच्छी कंपनी है। जब से हमने देखा था लगभग एक साल पहले ही, अ, दो हज़ार तेईस की जून क्वार्टर से कंपनी प्रॉफिटेबल बना, उसके बाद quarter two, quarter three, quarter four, even इस क्वार्टर पे भी हमने देखा कि कंपनी की जो प्रॉफिट है उसमें बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिला, और रेवेन्यू के अंदर भी, प्रॉफिट के अंदर भी, ईपीएस हो गया, मार्जिन हो गया, चारों सेगमेंट पे बहुत अच्छा काम किया। इवन आज की डेट में वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा होने के बावजूद भी एक अच्छा डिलीवरी रेट देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो साढ़े ग्यारह करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ, डिलीवरी रेट देखने को मिला thirty two point zero seven percent के आसपास, ठीक है। ठीक है, लॉन्ग टर्म बेसिस पे मैं कहूँगा अच्छी कंपनी। इसके पहले भी आपको मैं कहा था कि देखिए जितना हो सके बाई ऑन डिप में बाई करें, बट देखिए एक चीज़ दिमाग पे रखिए, एक ही कंडीशन है कि देखिए हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हैं, कंपनी अच्छा है, बैलेंस शीट अच्छा है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, बस पेशेंस रखिए और कुछ नहीं चाहिए। अगर आप थोड़ा सा धैर्य रखने से काम चल जाता है ना, तो I think वहाँ पे धैर्य रखना जरूरी है और पेशेंस बहुत इंपॉर्टेंट है मार्केट में। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर बीच में थोड़ा करेक्शन हुआ था, क्योंकि देखिए लोगों की गलत एक्सपेक्टेशन है ना उसको फंसाता है हमेशा। लोग समझते हैं कि हमेशा मार्केट में तेज़ी होगा, तेज़ी होगा, नॉट. देखिए तेज़ी किसी को अच्छा, मतलब किसको अच्छा नहीं लगता, सबको अच्छा लगता है, पर तेज़ी के बाद करेक्शन होगा, ये भी मार्केट का ही रूल है, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग होगा, करेक्शन होगा, करेक्शन इस समय अच्छी कंपनी के शेयर आपको सस्ते भाव में मिल जाता है, वहाँ पे फायदा उठाइए थोड़ा थोड़ा करके बाई ऑन डिप में, बाकी बस लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कीजिए, ठीक है। ओके नेक्स्ट दोस्तों बात करेंगे बेल। इसके ऊपर बहुत सारा कमेंट आया था। एक्चुअली देखिए शेयर ना लास्ट तीन चार महीने हो चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट टाइम जब शेयर ने ये जो ढाई सौ का आंकड़ा ब्रेक किया था, जब रिजल्ट आउट हुआ था तब हमने देखा था थोड़ा गिरावट हुआ था ढाई सौ तक। उसके बाद से देखिए शेयर ढाई सौ के आसपास नहीं पहुंचा, ऊपर की तरफ मूव कर भी रहा है तो लगभग मैक्सिमम तीन सौ बीस के आसपास, और नीचे जब जब इसमें गिरावट हो रहा है, मतलब लास्ट दो महीने पे तो हमने देखा ही है कि लगभग दो सौ नब्बे के आसपास सपोर्ट मिला। अब प्रॉब्लम यहाँ पे है ना कि आज के डेट पे ध्यान से देखेंगे शेयर ओपन हुआ था तीन सौ के ऊपर, मतलब तीन सौ के जस्ट बॉर्डर लाइन पे, ग्रेजुअली डिक्लाइनिंग, और क्लोजिंग के समय एक्चुअली क्लोजिंग दिया जस्ट टू नाइन्टी के जस्ट बॉर्डर लाइन पे, ठीक है। तो यहाँ से अगर देखा जाए कि शेयर अगर कल बाउंस बैक नहीं किया तो काफ़ी डिप तक पहुंच सकता है, बट हाँ जिसका चांस मुझे काफ़ी कम लग रहा है, बिकॉज देखिए ये तो फाइनलाइज्ड हो चुका है कि बेल और उसके साथ साथ आपका ट्रेंट टाटा ग्रुप से ये निफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बनेगा। तो मोस्ट प्रॉब्ली देखिए गिरावट बेसिकली आप लोगों के एक आंखों का धोखा है। क्या मतलब इसका मैं आपको समझाता हूँ। तो अच्छा, जो न्यूज़ आया पहले मैं आपको शेयर करता हूँ। न्यूज़ दोस्तों वो ब्रोकरेज का है, हाँ खचरा <laughs> आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ यहाँ पे ऐड करने का रेटिंग दिया है और बेल के अंदर टारगेट प्राइस दिया साढ़े तीन सौ का, ठीक है, जो कि अक्सर मैं आपको कहता हूँ। देखिए यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ कोई रेटिंग दे, टारगेट दिया, कोई भी ब्रोकरेज दे, एनालिस्ट दे, किसी का बात सुनना नहीं है। अगर कंपनी जेन्युइन रहा तभी जाइए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो आज के डेट में कारोबार भी काफ़ी अच्छा था, ढाई करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड भी हुआ, फिफ्टी फोर परसेंट की डिलीवरी रेट, यानी जो बड़े प्लेयर्स है दोस्तों खूब माल उठा रहा है बेल के अंदर, याद रखना। तो जिस बेस मैं कहूँगा, अगर देखिए बहुत सारे इन्वेस्टर्स हमने देखा था इसके पहले किसी ने तीन सौ रुपये के ऊपर इन्वेस्ट किया था, किसी ने तीन सौ दस में इन्वेस्ट किया था, किसी ने तीन सौ पाँच पे इन्वेस्ट किया था। आपके पास जो भी लेवल पे शेयर पड़ा है आराम से होल्ड कीजिए, लॉन्ग टर्म बेस में बोल लो अच्छी कंपनी है। इवन अगर आप ये भी देखेंगे ना कि डिफेंस सेक्टर की परफॉर्मेंस क्वार्टर वन पे काफ़ी ख़राब था, सिर्फ डिफेंस की बात नहीं हो रहा है, एंटायर पीएसयू सेक्टर की परफॉर्मेंस बहुत ख़राब था, है ना। उसके बावजूद भी अगर कंपनी इतना अच्छा परफॉर्म कर सकता है क्वार्टर वन पे, तो आई थिंक ये जेन्युइन अच्छी कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पे चाहे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज इसमें पॉजिटिव रेटिंग दे, नेगेटिव रेटिंग दे, डज नॉट मैटर, कंपनी की बैलेंस शीट अल्टीमेटली बताएगा लॉन्ग टर्म में वो अगर जेन्युइन रहा, वहाँ पे अगर ग्रोथ रहा तो कोई किसी के बोलने से कुछ नहीं होता, ठीक है। अल्टीमेटली शेयर बढ़ेगा, आज नहीं तो कल। बस थोड़ा सा यहाँ पे हिम्मत रखिए, टाइटली होल्ड करके चलिए, ओके। अच्छा नेक्स्ट दोस्तों बहुत सारा कमेंट आया कि सर IREDA के ऊपर कुछ बताइए। अच्छा ऑलरेडी मैं ना रेलवे सेक्टर को लास्ट वीडियो में कवर कर चुका हूँ। आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक छोटा सा कि अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो फॉर सम रीजन तो प्लीज़ एक बार चेकआउट करना चैनल पे विजिट करके, ठीक है। अच्छा IREDA के शेयर में आज कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं हुआ और लास्ट कुछ दिनों पर तो गिरावट चल रहा था, हाँ। और पाँच दिन की बात करें किधर, हम्म, पाँच दिन पे काफ़ी हद तक यहाँ पे नीचे पहुँच चुका है। अच्छा आज दोस्तों बाजार क्लोज हो जाने के बाद दो इंपॉर्टेंट अपडेट आया, जैसे कि इस वीडियो की थंबनेल तो आपने पढ़ा होगा। जी हाँ, भारत की प्राइम मिनिस्टर मोदी जी की तरफ से कुछ बड़े घोषणा किया है। मैं आपको दिखाता हूँ कब का न्यूज़ है। ये देखिए शाम के छः बज के अड़तीस मिनट का न्यूज़ है, ध्यान से देखिए। न्यूज़ की headline, PM Modi call, calls to democratise solar manufacturing and technology for developing nation. आइए उनका जो पूरा स्टेटमेंट है या पूरा क्या यहाँ पे आर्टिकल्स में आपको पढ़ के सुनाता हूँ। ये देखिए, prime minister Narendra Modi on fifth September emphasised the need to democrat democratise solar manufacturing and technology for developing nation, Bharat के यहाँ पे उल्लेख किया। अच्छा उसके बाद इन्होंने क्या मेंशन किया, addressing the international solar festival, Modi said in a virtual message that empowering the last developed countries and small island, uh, small island, uh, developing state should be the top priority. ठीक है, तो उनकी तरफ से ये सारे घोषणा किया है, यहाँ पे आप देख सकते हो। अच्छा साथ में देखिए मोदी जी ने कुछ, अ, ये स्टेटमेंट दिया है अपने personal, the world must, uh, collectively address the imbalance in Concentration of green energy investment in order to ensure an energy transition, ठीक है। तो इनकी तरफ से ये सारी घोषणा हुआ है और जो सरकार की टारगेट है कि 2030 के अंदर, अ, 500 गीगावाट, ठीक है, यहाँ पे नॉन फॉसिल कैपेसिटी बढ़ाना, तो आई थिंक उसमें काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। अच्छा नेक्स्ट देखिए, आज ये भी शाम का न्यूज़ है, मैं आपको पहले डेट एंड टाइम दिखाता हूँ। ये देखिए, ये साढ़े सात बजे का न्यूज़ है, मतलब अभी अभी जस्ट मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, आई थिंक कि आधा घंटा पहले का ही अपडेट है। तो भारत की न्यू, अ, रिन्यूएबल सेक्टर के मिनिस्टर प्रहलाद जोशी जी, प्रहलाद जोशी जी की तरफ से स्टेटमेंट दिया, renewable energy sector to provide momentum to Indian economy. तो मोस्ट प्रॉब्ली देखिए कल, अ, इतने सारे अपडेट आया तो रिन्यूएबल सेक्टर में एक अच्छा खासा, अ, मूवमेंट हो सकता है अगर सब कुछ ठीक ठाक। देखिए यहाँ पे मार-, मार्केट की सेंटीमेंट हो गया, ओवरऑल सेक्टरल वाइज हो गया, बहुत सारा कुछ इधर उधर का डिपेंड करता है। बट देखिए स्टिल मैं कहूँगा थोड़ा सा यहाँ पे टाइटली होल्ड करके चलिए। देखिए मैं आपको जो भी बोलता हूँ डेटा एंड फैक्ट के ऊपर बेस करके, क्योंकि देखिए बड़े प्लेयर्स यही चाहते हैं कि आप इस टाइप की माहौल पे, पैनिक की माहौल पे फ्रस्ट्रेट होके सेल करके निकल जाए। कैसे मैं बोल रहा हूँ, शेयर दोस्तों जन, अ, फरवरी की फर्स्ट वीक में पहुंच गया था 215 पे, 215 पे शेयर वहाँ से 40% क्रैश किया था। ध्यान से देखना, चा-, 40% की बात हो रहा है यहाँ पे, 125। बहुत लोग यहाँ पे होल्ड भी किया था, बहुत लोग पैनिक में आके सेल भी किया था, क्योंकि माहौल उस, उस टाइम पे भी ठीक सेम टू सेम बना था कि शेयर में गिरावट हो रहा है, सेक्टर में गिरावट हो रहा है, क्या करूँ कुछ समझ नहीं आ रहा है, आगे बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, क्या कुछ है ना, कन्फ्यूजन था। तो जो लोग यहाँ पे होल्ड करके रखा था उनको यहाँ पे ये जो रैली नेक्स्ट टाइम हमने देखा था जब शेयर में कुछ महीनों की फासला है 125 से 310, मोर देन 100% की रैली ये कुछ महीनों के अंदर देखने को मिला। तो सेम चीज़ मैं कहूँगा कि यहाँ पे हिम्मत मत छोड़ना, आप मेरे स्टूडेंट हो, दांत कस के पकड़ के रखिए, जो भी मैं आपको बताता हूँ फुल फैक्ट के ऊपर, डेटा के ऊपर बेस करके बताता हूँ, है ना, इसमें कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है, है ना। कंपनी की बैलेंस शीट अच्छा है, और क्या चाहिए, बस यहाँ पे बस टाइटली होल्ड करके रखिए, खास करके आप अगर लॉस में हो और अगर आपको एंट्री लेना है तो मेरे हिसाब से इससे अच्छा मौका तो हो ही नहीं सकते, ठीक है। बाकी देखिए निर्णय आपके ऊपर। ओके नेक्स्ट दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट अपडेट, IEX यानी इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड, आज शेयर अपना फिफ्टी टू डेज हाई टच किया, बट हाँ ऑल टाइम हाई टच करने में बाकी है। तो यहाँ पे एक्चुअली येस सिक्योरिटीज़ की तरफ से कुछ शेयर्स को रिकमेंड किया है, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ ये देखिए, IEX को रिकमेंड किया बाई करने का, दो सौ तीस रुपये का टारगेट दिया। ये सिक्योरिटी मोस्ट प्रॉब्ली, हाँ ये सिक्योरिटीज़ है ना ब्रोकरेज का नाम, अच्छा नहीं सॉरी सॉरी गलत बोल दिया, एल के पी सिक्योरिटीज़ की तरफ से, ठीक है। तो ठीक है, कंपनी वाइज मैं बताऊंगा। देखिए इसमें एक ही इशू है कि गवर्नमेंट कपलिंग लागू कर सकते हैं। बहुत लोग बोलेंगे सर आपने तो इस ये स्टेटमेंट मतलब ये बात इसके पहले भी बहुत बार कहा था। देखिए मैं क्योंकि जो भी यहाँ पे न्यूज़ आ रहा है उसके ऊपर बेस करके मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। तो कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी इस बार भी हमने देखा कि एक ठीक ठाक ग्रोथ रखा है आपके क्वार्टर वन पे खास तौर से, ठीक है। यहाँ पे जाना है तो मैं एक ही आपको सजेशन दूंगा, बहुत ज़्यादा बल्क में इन्वेस्ट मत करना, ठीक है, क्योंकि शेयर 200 क्रॉस कर चुका है जिस वजह से मैं बोल रहा हूँ। ओके लास्ट एंड आखिरी अपडेट दोस्तों, MAZAGON DOCK के ऊपर शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। एक और छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा जिसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट कवर करेंगे, देखना मत भूलना, ठीक है। ओके Mazagon Dock की बात करें, लास्ट दो दिन एकदम से तेज़ी के बाद आज थोड़ा सा करेक्शन हुआ, जो कि थोड़ा सा एक्सपेक्टेड था भी। जैसे कि आपको मैं कल भी कहा था कि देखिए या तो शेयर 5100 का जो ऊपर की तरफ जो पॉजिटिव मतलब पैटर्न है उसको ब्रेक करके निकलेगा, या तो नीचे गिरावट होगा तो साढ़े चार हज़ार। तो हमने देखा कि लास्ट डे ऊपर की तरफ अगर 5100 का पैटर्न ब्रेक ब्रेक कर लेता तो उसके में एक बहुत अच्छा ब्रेकआउट हो जाता। अनफॉर्चुनेटली आज नहीं हुआ, जबकि शुरू में लग रहा था कि हो जाएगा, ओपनिंग जहाँ पे हुआ था। नीचे की तरफ हमने देखा जो ट्वेंटी डेज़ की एम है उसके ऊपर ही सपोर्ट मिल गया। क्या ठीक है, यहाँ पे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इवन लास्ट डे से थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस भी देखने को मिला आज की डेट पे, फोर्टी सेवन लैक्स के आसपास शेयर ट्रेड भी हुआ और सिक्सटीन परसेंट के आसपास डिलीवरी रेट भी देखने को मिला। ठीक है, लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पे आप जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। ऑलरेडी हमने देखा कि इसके पहले भी शेयर में ऐसा माहौल काफ़ी बार बना था, काफ़ी गिरावट हुआ था, बट स्टिल जिन लोगों ने थोड़ा टाइटली होल्ड करके रखा उनको देखिए बहुत अच्छा प्रॉफिट मिला है सिर्फ कुछ महीनों के अंदर। तो शेयर कब चलेगा वो तो किसी को मालूम नहीं है खैर। और मैं लॉन्ग टर्म के व्यू से इसलिए बोलता हूँ कि देखिए लॉन्ग टर्म में ना बहुत सेफ हो जाता है एक टाइप का, ठीक है। तो इस टाइप की सिचुएशन पे हमेशा पैनिक मत करना, बस इतना मैं आपको सजेशन दूंगा। बाकी दोस्तों कोई डाउट्स है कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।